नमस्कार दोस्तों तो ये 10 IS का टेस्से संख्यां 2 है और इसमें इतिहास और करेंट अफेर के प्रस्टे के प्रस्ट है तो इस से पहले द्रिष्टी के इतिहास के टेस्स रीच और GS World के इतिहास के टेस्स रीच दोनों को अप्लोड किया जा चुका है अगर आपने नहीं तो जैनुल आपकिन नाम से फार्सी में कविताईन लिखता था। जैनूल आपके नाम से नहीं कुटूब उपनाम से लिखता था। इसका इंसर भी हो गया। इस related दो चार fact है, उसको जरूर देख लीजिए, पहला ये है कि कस्मीर का अकवर और कस्मीर का लाओदिन खिल जी जैनूल आपदिन को ही कहा जाता है, दूसरा fact ये है कि इसके पिता का नाम सिकंदर था, तो पिता का नाम important नहीं है, क्योंकि सिकंदर नहीं ही भारत में सबसे पहले सती प्रथा पर रोक लगाई थी, तो इसलिए important है, जो इनके पिताजी थी, हलाकि बाद में हिंदूओं की भावना को देखते हुए जैनूल आपदिन ने इस फैसले को बदल दिया, और सती प्रथा की जाज़त दे दी थी, तो ये तो हो गया महतपूर, बाते, सबसे पहले जजिया कर की समापती भी जैनूल आपदिन नहीं की थी, यही तो कारण है जिसके कारण को कस्मीर का आखवर कहती है, दूसरा नंबर क्वेशन है, निमलखित में से किस कस्मीरी सासक ने सती प्रथा पर रोक लगाई, तो सती प्रथा पर रोक सिकंदर न नाम क्या था जैनूल आपदिन, जैनूल आपदिन नहीं सबसे पहले जजिया कर की समापती की थी, लेकिन इस सती प्रथा को इन्होंने हिंदों के भावना को देखते हुए फिर से इजाज़त दे दी थी, तीसरा ये कि ये फार्सी भासा में खुतूब उप नाम से कविता लिखता था, और इन्हें कस्मीर कालाओदिन खिलजी और अकवर भी कहते हैं, तीसरा नमबर क्वेशन, बलवन के संदर में निविखत में से कौन से कथन सही हैं, तो पहला कथन है, उसने सिजदा और पैबोस की सुरुआत की, जिसके अंतरगत लोग उसके सामने बैठकर सि ये भी कथन सही है, तीसरा, दिवाने बिजारत बित बिभाग से संब्यांदित हैं, तो गूगल में चेक करने पर ये पता चलता है, जिया तो ये तीनों कथन तो सही है, इसका अंसर हो जाएगा वो प्रोक सभी, लेकिन एक और है कि दिवाने आरिज य्या दिवाने अर्ज यानि कि सैन विभाग के स्थापना भी बलवन नहीं की थी तो ये वाद ध्यान रखने ही हो गए अब निक्स्ट है अलाउद्दीन खेल जी के संदर में नमखित में से कौन से कथन सही नहीं है तो पहला कथन देखते हैं उसने सीरी को अपनी राजधानी बनाया तो ये कथन सही है जैसा कि इसके ब्याक्ख्या में दिया हुआ है दूसरा उसने राजस्व वकाय के लिए दिवाने मुस्तखराज विभाग के स्थापना की तो ये भी कथन सही है दिवाने मुस्तखराज विभाग के स्थापना की थी राजस्व वकाय के लिए तीसरा है उसने दिवाने अर्ज विभाग के स्थापना की में से किसने अपने सासन के प्रारंभिक बर्सों में खलीफा के नाम पर खुतबा पढ़ने से मना कर दिया तो मुहम्मद बिन तुगलक का नाम आता है जो जिसने क्या मना किया था सासन के प्रारंभिक बर्सों में जो शुरुवाती वर्स थे उसमें ही खलीफा के नाम पर वाराने वाला कौन था धीम देव स्वलंकी दूति यह विकल्ब इसका सही अंसर है सेवन नंबर है महामंडलेस्वर के पद का सरजन किस ने किया था तो महामंडलेस्वर का जो पद होता है उसका सरजन किया था अच्चियो तो देव राय ने किया था तो विकल्ब इसका सही अ इंसर है निमलिकित में से किस एक बर्स बासको डिगावा ने भारत की दुबारा यात्रा की धियान रखिए पहला अगर पूछेगा तो 1498 विकल्फ A होता लेकिन पूछ रहा है दुबारा यात्रा तो दुबारा यात्रा चार वर्स बाद की थी यानिकि विकल्फ C हो जागा अगर आपने जोगरफी में मैपिंग किया होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा चीज़े जेम्स कुक उधर कुक स्ट्रेट है ना अस्ट्रेलिया के पास तो यह जेम्स कुक ने किया था किसकी खोज सोरी इसका तो लगता है साइद अस्ट्रेलिया का खोज इस ने किया था हाटने ने सही है जेम्स कुक अस्ट्रेलिया सही मैं बोल रहा हूँ अस्ट्रेलिया की खोज जेम्स कुक किया था कुक अस्ट्रेट वहीं पर है आस पास में आब लोकेट कीजेगा उसको भारत की खो प्रमुकर तथा उनके प्रकार के युगमों में से कौन से सत्य हैं तो कर है एक साइड दुसरे साइड प्रकार है उसके अब इसको मिलान करना है जो सत्य सत्य है वैसे तो सारे सत्य हैं मैं सिर्पढ़ देता हूं सही सही जजिया गैर मुसलिमों से लिया जाने वाला कर था एक तूता ने दिल्ली की यात्रा की इसने अपना यात्रा विरतांत किताब उल्रहला में दिया है यह यात्रा विरतांत किस भासा में लिखा गया है तो अर्वी भासा में लिखा गया है विकल भी इसका एंसर हो गया है हलाकि और भी कुछ गौर करने वाली बाती थी क्वेश्चन वाले लाइन में ही इसी से question निकल रहा है सबसे पहला तो ये question पुछ लेता है कि इवन बतूता किस सासक के सासन काल में आया था तो मुहम्मद बिन तुगला के काल में आया था एक पहला fact दूसरा ये कि इसकी जो यात्रा विरतान ये इवन बतूता की उसने किस नाम से लिखी है तो किताब उल रहला रहला भी याद रखेंगे तो काम चल जाएगा और तीसरा fact ये है कि इवन बतूता किस देश का यात्री था तो मुरको का यात्री था है तो और ये अर्वी भासाम लिखा है तो कुल मुला के चार fact जब भी उन बतूता के वारे में आए तो कम समी चार fact फिर से पुना रिवीजन करना चाहिए बारा नंबर क्या लिखा हुआ है निमलखित कतनों पर विचार करना है और जो सही कतने उसका चुनाव करना है तो देखिए पहला क्या है कतन 1856 इसमी में बंबई के बोरिवंदर स्टेशन से थाने के मद भारत में सरपर्थम रेल यात्रा का प्रारंभ मदरास रेलवे द्वारा किया गया तो जी नहीं कतन सही है लेकिन पता है इसमें मदरास रेलवे द्वारा नहीं किया गया था इसका तो यह जो प्रारम किया गया था Great Indian Peninsular Railway ने चलाया था तो इसलिए यह कथन गलत हो गया पहला नमबर दूसरा क्या लिखा हुआ है रेलवे के निर्मान और विकास के लिए नीजी कमपनियों को मुफ्त भूमी दी गई और उनके द्वारा लगाई गई पुंजी पर 5% ब्याज दिया गया तो यह कथन तो बिल्कुल सही है अपने अस्पेक्टर में जरूर पढ़ा होगा यह इतिहास के जो भी नोट्स पढ़े होंगे आप उसमें यह है तीसरा, लॉड डल होजी के कारकाल में भारत में रेलवे, बिद्धुतार, डाक सुधार एवं चार्ल्स वूड का डिस्पैच लागू हुआ तो यह बिल्कुल कथन सही है यह सामान कथन है और सही है तो इसमें सही कौन सा हो जाएगा दो और तीन, यानि कि बिकल बी जो है इसका एंसर हो जाएगा, ठीक है थाटीन नंबर निम्ण में से किसे अंगरेजी का प्रथम धैनिक समाचार पत्र होने का गौरब प्राप्त है तो अंगरेजी का जो पहला समाचार पत्र है वो धैनिक, मतलब हर रोजवाला तो वो इंडियन मीरर को प्राप्त है विकल्प ए इसका सही अंसर हो जाएगा अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन नमबर जो 14 है अच्छा इंडियन मीरर के वारे में थोड़ी सी और कुछ-कुछ फैक्ट है तो उसको भी बोल देता हूँ तो रिविजन हो जाएगा सबसे पहला ये कि 1861 से ही शुरू हुआ था और इसकी सुरुवात इंडियन मीरर के किसने की थी तो देवेंदरनाथ टैगोर और मनमोहन गोस ने की थी कलकत्ता से तो ध्यान रखना है और एक लास्ट ये है कि बाद में ब्रह्म समाज का मुख पत्र बन गया था कौन इंडियन मीरर देखे फिर से सारी फैक्ट बता देता हूँ सबसे पहला फैक्ट तो ये आगया इंडियन मीरर के बारे में कि अंग्रेजी का प्रथम दैनिक समचार पत्र होने का गोरप्राप्त है 1861 से सुरुआत हुई है अब 1861 से ऐसे याद नहीं रहेगा 1861 के मुख घटना करमों को थोड़ा बहुत ही अगर याद करेंगे उसका अब लोकन करेंगा तो याद रह जाएगा दूसरा ये नाम बहुत महत्पुर्ण है कि टैगोर और मनमोहन घोष ने सुरू किया था कलकत्ता से तीसरा बाद में ये ब्रह्म समाज का मुख पत्र कहलाने लगा कौन इंडियन मीरर तो ये बात याद रखने होगे 14 नंबर बोल रहा है कि कॉंग्रेस के एक अधिवेशन में एक गवर्नर जनरल ने भाग लिया था उक्त गवर्नर जनरल तथा अधिवेशन स्थल निम्न में से कौन था तो ये बताने आपको तो वैसे तो इसका एंसर एक बहुत ही महत्पुन फैक्ट है वह ये है जैसे पूछ लिया जाता है कि कौन-कौन से मतलब ब्रिटिसर्स रहे हैं अंग्रेज जो कॉंग्रेस के अधिवेशन में भाग लिया है या कभी-कभी अध्यच रहे हैं तो देखिए आपने जॉर्ज यूल का नाम सुना होगा सबसे पहले यह वेक्ति हैं जो कॉंग्रेस के अधिवेशन के अध्याक्ष रहे हैं जॉर्ज यूल बिलियम बेडर वर्न यह तो दो बार इससे संबंदित रहे हैं और अल्फ्रेड बेव फिर है सर हेंड्री कॉटन तो यह चार लोग का नाम फिप्टी नमबर निमलिखित में से कौन सायुग्म सही सुमेलित नहीं है तो जो सही सुमेलित नहीं है उससे पहले जो सही सुमेलित उसे देख लेते हैं तो पहला लिखावा है दारूल उलूम तो मौलाना हुसाइन अहमद से संबंदित है दूसरा लिखावा है अहल ए भानी नहीं बलकि सरसेद अहमद खां से संबंदित होना चाहिए था इसलिए सी नंबर यह गलत है तो यहीं इसके भी कलब हो जाएगा वैसे यह option के हिसाब से आसान भी है और hard भी प्रस्ण है क्योंकि इन सारे भी गलबों को वारे में लोग चाहिए न जाने लेकिन इसके वारे में जरूर लोग जानेंगे तो इसी से यह question बन जाएगा 16 नंबर निमलिखित कतनों पर विचार करना है पहला क्या लिखा हुआ है गंधर वेद साम वेद का उपवेद है तो यह एकदम सही है तीनों सही ही वैसे है बस सिर्फ मैं पढ़ रहा हूँ गंधर वेद स कौन से हडपा सभ्यता के संब्भन में सत्य है पहला कतन क्या है हडपा स Ses हंस्कृति में कहीं से किसी भी मंदिर के अवसेस प्राप नहीं हुए है तो हाँ यह कतन सही है दूसरा सैंधव समाज मात्र सत्तात्मक था बिल्कुल सही है सैंधव समाज मात्र सत्तात्मक था तीसरा है कूवडवाला साड इस सभ्यता में विशेष पूजनिय था तो ये भी सही है कूवडवाला साड जो है पूजनिय था हलाकि मंदिर के अवसिस नहीं मिले हैं अच्छा इसका मतलब तीनों कतन सही था तो इसका एंसर क्या हो जाएगा विकल्प सी एक दो तीन अठारा नमबर अंगुतर निकाय में बरनित महाजनपदों में से केवल दो गंतात्रमक स्वरूप के थे वे दो महाजनपद थे कौन थे तो वे दो महाजनपद थे बज्जी और मल मतलब बज्जी और मल जो ऐसे महाजनपद थे उस सोला महाजनपदों में से जो जहां मतलब लोग गंतंत्र था एक तरीके से, जैसे आज हम देखते हैं, 90 नमबर, अच्छा ये बाकी इसके अलावा क्या था, तो राज साही था, 90 नमबर, निमलिखित में से कौन एक जैन धर्म के संस्थापक प्रवर्तक एवं पहले तिर्थंकर के रूप में जाने जाते हैं, तो रिसब देव को पहले तिर्थंकर के रूप में जाना जाता है, तो विकल 20 का सही अंसर हो जाएगा, 20 नमबर में क्या है, निमलिखित युगमों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, तो कौन सा सही समिलित नहीं है इसमें पहले जो सही सही उसे देख लेते हैं माल विखागनी मित्रम ये कालिदास इसके नाटक कार है उसके बाद देवी चंदर गुपता हूं इस नाटक के नाटक कार विसाक दत हैं स्वपन वासव दत्ता ये भास इसके नाटक कार है जबकि चारुदत के कामंदक नहीं, चारुदत के भी तो भासे ही हैं इसके नाठकार, तो यह याद रखनी योग था, मैं एक बार फिर से कहता हूँ, तो रिविजन हो जाएगा, माल विकागनी मित्रम, कालिदास, चारुदत, दत्तम ये भी भासे हैं, देवी चंद्र गुप्तम, विसाख दत्त, और स्वापन वासफ दत्त, ये भी भासे हैं, तो ध्यान रखना है, इसको फिर महतपूर ने कभी कोई मैच करने वाले में आते हैं, तो रिशब देव की मृत्यों कहां हुई थी, question no.21, सम्राठ असोख ने निमलिखित अभिलेखों में से किस एक में स्वयम को मगद का सम्राठ बताया है, तो भवरु अस्तम में मगद का सम्राठ बताया है, खुद को असोख ने, भवरु अस्तम को ये बैराठ अस से अभी लेख में बताया हैं तो ये चार अभी लेख और इसके लिए एक ट्रिक दिया थे अबने गन मास्क, जी से गुर जरा और यू से उड़े गोलं, एन से नतूर और आस्क से मासकी तो ये चार ऐसे अभी लेख हैं जिसमें असौक ने अपने मूल नाम को बताया है यह सौर्टर विजन हो गया 22 निम्लिखित में से किस मद्धकालीन कभी को पुर्व के होमर की उपाधी परदान की गई है फिर्दौसी को फिर्दौसी कभी है मद्धकाल के और इनको पुर्व का होमर कहा गया है है 23 एऊरोप बैंकिंग पधदति पर आधारित भारत का प्रथम बैंक निम्मिखित में यह कौन था निम्लिखित में से कौन था तो बैंक और हिंदुस्तान और हें आज़िया चाहिता साल से इस प्रथम उसे से यहां इनुसार से यहां स्थैपलीष किया गए थै कि मी 24 एक सैप मौरयूगीन प्रान्थ है दूसरे साइगर राजधानी है तो दो प्राश्ट कि पाटली फुत्र तो बी का दो हो जाएगा अब चार का अब मतलब एका और बी का जो है दुनों मैच कर रहा है सी और डी अभी विए अलिमिनेट नहीं हो रहा है सी नंबर दक्षिनापत प्रांथ की राजधानी जो था वो था स्वर्ण गरी तो सी का तीन अब देखें डी नंबर ओप्सन हो जाएगा वैसे लास लावी पढ़ी देता हूं कलिंग प्रांथ की राजधानी तोसली था एक बार फिर से दोरा देता हूं अबंती राश्ट की स्थापना सन 1923 में मोती लाल नहरू और सी आर दास द्वारा की गई थी तो यह बिल्कुल कथन सही है और दूसरा क्यालखवा चित्रण्यन दास देश बंधू के नाम से प्रसिद्ध थे तो यह भी कथन सही है इसलिए बिकल्प सी इसका एंसर हो जाएगा एक और दो दो द रिडिंग जो है लॉड रिडिंग के समय ही भारतिय कॉम्निस्ट पाटी के स्थापना होई थी अच्छा इससे रिलेटेड मैंने कुछ फैक्ट भी लिखके रखे हैं तो उसको भी मैं आपको बता देता हूं जैसे लॉड रिडिंग का कारकाल पहले यह देखना है कि 1926 में कौन-कौन से महतपुर्ण घटनाएं हुई है वो देख लेना है लेकिन उससे पहले एक बात यह याद रखने होगे कि भारतिय कॉम्निस्ट पार्टी के स्थापने लॉड रिडिंग के काल में तो हुई है लेकिन किसके द्वारा हुई है कभी कभी यह पूछता है तो 1922 में सबसे पहली वार जो इलाहावाद में सिविल सेवा के प्रिक्षा सुरू हुई थी लॉड रेडिंग के काल में हुआ है 1922 में ही 20 भारति 20 मतलब अपना कारप्रण किया था और 1925 में आर समाज के निता स्वामी सरधानांद की हत्या कर दी गए थी लॉड रेडिंग के प्राइड क्यों क्यों कि ब्रह्म मैरीज आक्ट का समवन अंतरजातिय विवा और विदवा पुनर विवा से संबंदित था 1872 में नौर्थ बुक के समय में यह मतलब लाग हुआ था कौन ब्रह्म मैरीज आक्ट जबकि सिविल मैरेज अधिनियम और समत्ति आयू अधिनियम यह सब सब बाल विवा से संबंदित था ठीक है अच्छा अगर क्वेश्चन पूछ लेता कि ब्रह्म मैरेज आक्ट किसके काल में आया है तो अच्छा इतो नौर्थ बुक में भी बता ही दिया तो इसमें पूछना क्या है टॉन्टीएट निमलिखित कत्नों में से कौन सा क पहले देख लेते हैं देवन्द आंदोलन एक अंग्रेज विरोधी आंदोलन था तो यह सत्य है कि हमें धुड़ना असत्य है दूसरा सी नंबर में लिखाए अंग्रेजी सिच्छा एवं पास्चात संस्कृति पर्पूर्ण पर्तिवन्द था यह भी सही है बी नंबर जो से करते हैं इसलिए गलत हो गया बी नंबर ऑप्सनिस का सभी हो जाएगा किस बैद सेंधव नगर से एक भी इस्तरी की मिर्ण मुर्तिका नहीं मिली है जबकि यह सिंधु सब्यता की अन्यतम विशेष्थाओं में से एक मानी जाती है तो काली वंगा इसा स्थान है जो इस नंबर अठारवी सताब्दी में अधिकांस एरोपिये देशों में भारतिय बस्त्रों के आयात पर या तो पर्तिवंध या भारी सुल्क लगा दिये गए थे निमलिखित मेंसे कौन सा देश इसमें अपबाद था नीदर लैंड नीदर लैंड अबाद था बाकी सब बिजय नंगर काल में बेश बग प्रथा पर चलित थी तो सही है बेश बग प्रथा परचलित थी अछ लेकिन बेश मवग प्रथा संबंदित कि सीच involved होगाई जानकारी में पुना हस्मरण करा देता हूं प्पर जो था ना मनुस्तियों को क्रयव इकरे से संबंदित मतलब तो आदमियों को करय विक्रक किया जाता था उसको बेसबग प्रथा कहते था विजयनेगर में यह मतलब प्रचलित था दूसरा यह कि परदा प्रथा का प्रचलन नहीं था तो हां यह बात सही है प्रदा प्रथा का प्रचलन नहीं था हलाकि अगर यहीं पर अगर यह बिकल प दोस्तन हो गया इसका 32 निम्लिखित कतनों पर विचार करें भारत में सती प्रथा का प्रथम उलेक 510 इस भी के एरन अभिलेक में मिलता है तो यह कथन सही है एरन अभिलेक में मिलता है अच्छा सती प्रथा से याद आया वैसे इसमें फैक्ट जो था यह कि एरन अभिलेक में पांसो दस में सबसे पहली बार सती प्रथा को लिख मिलता है अभी हमने पढ़ा था कि सती प्रथा को सबसे पहले समाब्द किया था सिकंदर ने सिकंदर कौन था आपदीन जो था जैनूल आपदीन के पिताजी थे अच्छा अब दूसरा कथन क्या है सर पर्थम 15 सताबदी मे कस्मीर के सासक सिकंदर ने सती प्रथा को बंद करवाया था और यही कथन तो दोरा दिया फिर से तो यह बात सही है बिलकुन तीसरा है पुर्दगाली वाइसरा है अलवुकर्क ने 1510 इस्वी में गोवा में इस प्रथा को बंद करवाया तो देख लिए तीनों कथन सती प् था और पूर्टगाली वाइस्रायल वुकर्क ने पर दस भी में गोवा में इस प्रथा को बंद करवाया था तो यह राजया यह बंगला बर्न वाला इस्वर चंदर विद्यसागरन लेखी थी दूसरा वे संस्कृत के अध्यान पर ब्रह्मन जाती के अधिकार के बिरोधी थे बिल्कुल सही है C नमबर उन्होंने संस्क्रित कॉलेज में पाश्चात्य चिंतन का अध्यान प्रारंब किया यह भी सही है D नमबर प्रमहंस मंडली के संस्थावक सदस्था में से एक थे नहीं यह गलत है A भी C सही हो गया D गलत D को पाचाना था D नमबर ओप्सन हो गया गुवार एक खातिर के लेखक कौन है तो अबुलकलाम अजाद की कोई एक रचना और आप कमेंट बोक्स में इसका नाम बताईए जो अक्सर पूछे जाते हैं या ऐसे जो भी आपको याद आ रहा हो बताईए 35 निमलखित में से किस आयोग द्वारा भारत में प्रथम बार महला सिच्छा को प्रोथसाहन दिया गया तो हर्टोग समीथी का समंद्ध भगत सिंग से नहीं है तो भगत सिंग से किसका है तो यह करजन वाइली की हत्या करें वाइली की हत्या का घटना है वह भगत सिंग से संबंदित नहीं है जबकि केंद्रिय विधान सभा में बं फेकना और पंजाब नौजवान सभा से और फिर हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपॉब्लिकन एसोसियेशन के सदस्य थे तो ये तीनों से समंदित है अच्छा एक चीज करजनवाईली की हत्या फिर किस ने की थी एक जुलाई 1909 में मदन 1929 को उन्हें 1929 में किया गया था अच्छा पिछले वाले क्वेश्चन में कुछ मैं भूल गया चलिए जो भूल गया मैं आपको क्वेश्चन के रूप में बता देता हूं जो बुट डिस्पैश है ना वुट डिस्पैश के सम्मंध में अब पांच पॉइंट को अपने न पंगाल में जमिंदारी के स्वामित्व संबंधि अधिकारों का बिरोध किया तो बिरू किसने बिरोध किया था बिरोध किया था जेम्स ग्रांट ने तो विकल बीस का सई अंसर हो जाएगा 38 कथन और कारण है मारले मिंटो सुधार द्वारा मुस्लिमों के लिए प्रिथक निर्वाचन की विज़ता की गई एकदम बिल्कुल सही है कारण इसके पीछे क्या है कारण है कि इस सुधार का प्रयोजन एक बर को दूसरे बर के खिराब लड़ाना था तो हाँ ये भी सही है तो कथन कारण सोतंत रूप में सही होने के साथ एक दूसरे की व्याख्या करते हैं इसलिए नंबर ऑफ्षन हो जाएगा 39 पस्चमी तट पर इसते तोंडी एक सम्रेद पत्तन था देखिए प्रिवियस एस में सेम कोश्चन को उठाकर डाल दिया गया है तो हाँ था और क कि चेरो के सकाल में तुंडी नाम का एक सम्रेद पत्तन था जिससे भारत और भारत और रोम के बीच में बहुत सम्रेद था और इसी पत्तन सिक्किया जाता था 40 नमबर मुगल सवराट और मकमरा दिया हुआ है तो जो सही समेलित नहीं उसकी पहचान करनी है तो जो सही सही है पहले उसे देख लेते हैं बावर का मकवरा काबूल में है सही है जहांगीर का मकवरा लाहौर में है यह भी सही है अकवर का मकवरा सिकंद्रा में है यह भी सह जबकि कोई भी आसानी से थोड़ा सा इतिहाज इसने पढ़ाए वो बता सकता है कि बहादुर साहा जफर का मकबरा दिल्ली में नहीं है कहां है रंगून में हैं रंगून मयान मार में इनको अठर संतावन करांती के वाज अंग्रेजों ने वहां खदेर दिया था एक तरीके से और वहीं इनकी है तब ही तो यह अफसोस करके कहते हैं कि दो गज जमीन भी नहीं मिला मेरे कबर के लिए 41 निमलिकित में से कौन सी एक गुप्त काल में बरनित स्वर्न मुद्रा थी तो स्वर्न मुद्रा के वारे में अगर पूछे तो दिनार था और अगर चांदी की मुद्रा के वारे में पूछता तो हम क्या बोलते हैं करसापन बोलते हैं तो याद रखना है गुप्त काल में स्वर्ण मुद्रा जो थी उसे दिनार कहते थे और चांदी की मुद्रा को करशापन कहते थे तो 41 का हो गया डी नंबर विकल्ब 42 निमलखित में से किस एक अस्थल सिल्प पर विश्नु का बराह अवतार दर्साया गया है उदैगरी गुफा में तो इसका विकल्ब सी हो जाएगा सही इंसर ठीक है उदैगरी गुफा ये कब बनाया गुप्त काल में बनाया गया था मतलब उसका निर्मान हुआ है और विदीशा के पास है गंधार सैली के मुर्तियों के समद में कौन से कथन सत हैं सत कथनों की पहचान करनी है तो देखे पढ़ते हैं पहला क्या लिखावा इसमें बॉद्धिक एवं सारेरिक सौंदर को अधिक महतु दिया गया है तो बिल्कुल सही है बॉद्धिक और सारेरिक सौंदर का ही हो जाएगा कि नेक्स 44 में क्या है निमलिखित में से किस एक की मुर्तियों पर विद्ध्वानों ने निरालंबा स्वर्शती की सोका विव्यक्ति की और कहा कि विद्ध्या एवं विद्वान दोनों निरासृत हो गए तो यह भोज परमार के सम्मंद में यह कथना आती है कि निरालंबा स्वर्शती इनको बोलते थे दरसल यह जो भोज परमार थे ना मालवा के परमार सासक थे एक तरीके के मतलब एक तरीके के परमार सासक थे भोज परमार और यह कला के प्रती इनकी उदार संड़क मतलब उदार दिश्टी थी और संड़क्षण भी करते थे कला क तो इसी के सम्मंद में ये है कथन भोज परमार का नाम याद रखना है 45 रज्म नामा जिसका संकलन फार्सी भासा में किया गया था किसका अनुवाद था तो रज्म नामा जो रकवर के समय में हुआ था तो ये महाभारत का एक अनुवाद था तो याद रखना है अच्छा इससे रिलेटेड एक दो फैक्ट भी मुझे याद आ रहे हैं पहला तो फैक्ट ये है कि फैजी के नितित में ये अनुवाद हुआ था और बदायूने भी इसमें सामिल था और महाभारत के अनुवाद में इसका नाम क्या है रजम नामा ठीक है पहाजी कौन था अवुलफजल का बड़ा भाई था अवुल फजल के वारे में आपको एक फैक्ट याद है अकवर नामा इसने ही लिखा अवुल फजल और इसके नित्त्व में ही महावारत की महावारत कानवाद हुआ था फार्शी में जिसको रजण नामा कहती है और सब्सक्राइब करना है और जो सही सुमेलित नहीं है उसके बताना है तो वैसे तो सारा सुमेलित है मैं पढ़ देता हूँ कोई ऐसा नहीं है अगस्त संकल्प महात्मा गांधी से संब्सक्राइब सब्सक्राइब करे तो संकल्प की बाद करे तो महात्मा गांधी और अगस्त गोसना की बात करे तो कि इससे याद रखना है इसका अर्म सबसे और सफ्सप्र और सही सांता log directive समेलित है सही वहला पहले देखते हैं धर्म सभा के संस्थापक राधाकान देव थे राधा स्वामी के संस्थापक सिव दयाल खत्री थे आगरा सहर से संबंदी थे यह सेवा समीती हिरदय नाथ कुझरू थे इसके संस्थापक और जब कि सारदा सदन के संस्थापक जे के देवधर नह की थी 1889 में की थी मुंबई में तो याद रखना है यह 49 फ्रेजर कमिशन जिसका गठन लॉड करजन के काल में हुआ था कामुक खुद्दे से था तो पुलीस बिभाग से सुधार यह तो बहुत आसान कुछ नहीं बताई होगा सब को तो बिकल्प एस का सभी इंसर जगा 50 नंबर निम्लिकित संस्थाओं की उगमों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है तो जो सही समेलित है पहले सो देखते हैं संस्था उ संस्थापक इंडिया सोसाइटी के संस्थापना किस ने कही मैडम कामा ने भारती गंतंतर की सेना के स्थापना सुरुसेन ने HSRA यानि कि हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन एशोशेशन के स्थापना चंद सेखरा जादने की थी जबकि युगांतर और सरदार अजित सिंग का संबन ये गलत लिखा हुआ है युगांतर जो है यह संस्था के स्थापना उन्हें 106 में ह हुई थी बीके घोष और भुपेंदर नाथ दत द्वारा हुई थी तो यह याद रखना है तो इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद